प्रश्न चार, भागफल एवं शेष ज्ञात करें। प्रश्न चार का क, चार सौ इकतीस भागा दो, चार सौ इकतीस को दो से भाग देना है, इस तरह लिख लेंगे। चार तो दो दूना चार होता है, तो यहाँ पे चार लिखेंगे, ठीक है। अब चार में से चार घटाने पे क्या आएगा, शून्य, तो इस तरह काट देंगे। अब तीन को ऊपर से उतारेंगे तो दो दूना चार होता है, चार तीन से ज़्यादा हो जाएगा इसलिए एक बार में लगाएंगे। दो गुना एक दो, तीन में से दो घटाएंगे एक, अब एक तो लगेगा नहीं तो ये जो एक है ऊपर में उसको उतार देंगे, तो ग्यारह हो गया, तो दो छक बारह होता है और दो पचे दस, यानी पाँच बार में लगा देंगे। तो ग्यारह में से दस, देखिए एक में से शून्य घटाएंगे तो एक आएगा, एक में से एक गया तो शून्य, तो इस तरह काट देंगे, यानी भागफल आ गया दो सौ पंद्रह, शेष हो गया एक। भागफल कितना आ गया दो सौ पंद्रह, शेष हो गया एक। ख, चार सौ बयालीस भागा तीन, तीन से चार सौ बयालीस को भाग देना है, तो सबसे पहले तीन गुना एक तीन लिखेंगे, ठीक है। तीन दूना छः, चार से ज़्यादा हो जाएगा इसीलिए एक बार में लगाएंगे। तीन गुना एक तीन, चार में से तीन घटाएंगे एक आएगा। अब चार को उतारेंगे ऊपर से तो चौदह हो गया, तो तीन चौक बारह, तीन पचे पंद्रह, तो चार बार में लगा देंगे क्योंकि तीन पचे पंद्रह, चौदह से ज़्यादा हो जाएगा पंद्रह, इसलिए चार बार में ही लगाएंगे। तीन चौक बारह, चार में से दो घटाएंगे तो दो आएगा, एक में से एक घटाएंगे तो शून्य, तो इस तरह काट देंगे। अब ये दो जो है ऊपर में उसको उतारेंगे तो बाईस हो गया, तो तीन सते इक्कीस, तीन आठी चौबीस, यानी सात बार में लगा देंगे, तीन सते इक्कीस। अब घटाएंगे, दो में से एक गया एक, दो में से दो घटाने पे शून्य आ जाएगा, तो इस तरह काट देंगे, यानी भागफल हो गया एक सौ सैंतालीस, शेष हो गया एक।
भागफल कितना हो गया एक सौ सैंतालीस और शेष हो गया एक। ग ग में है नौ सौ चौवन, नौ सौ चौवन भागा चार, तो चार से नौ सौ चौवन को भाग देना है, तो चार दूना आठ लगाएंगे, नौ में से आठ घटाएंगे तो एक आएगा। अब पाँच को उतारेंगे तो चार चौक सोलह होता है, सोलह पंद्रह से बड़ा हो जाएगा इसलिए चार तिया बारह लगाएंगे। पाँच में से दो घटाएंगे तो तीन, एक में से एक गया शून्य, एक में से एक घटाने पे शून्य आ जाएगा। अब चार को ऊपर से उतार देंगे तो चार अठी बत्तीस, चार नंबर छत्तीस, यानी आठ बार में लगाएंगे, चार अठी बत्तीस। चार में से दो घटाएंगे तो दो आएगा, तीन में से तीन घटाने पे शून्य, तो भागफल कितना हो गया दो सौ अड़तीस, शेष हो गया दो। भागफल दो सौ अड़तीस, शेष हो गया दो। घ पाँच सौ तैंतालीस भागा चार, चार से पाँच सौ तैंतालीस को भाग देना है, तो चार गुना एक चार लगा देंगे, क्योंकि चार दूना आठ होता है तो आठ पाँच से ज़्यादा हो जाएगा इसलिए एक बार में लगाएंगे। पाँच में से चार घटाएंगे तो एक आएगा। अब चार को उतार देते हैं तो चौदह हो गया, तो चार तिया बारह लगाएंगे। चार में से दो घटाने पे दो आएगा, एक में से एक घटाने पे शून्य, तो इस तरह काट देंगे। अब तीन को ऊपर से उतारेंगे, तेईस हो गया तो चार पचे बीस लगा देंगे। तीन में से शून्य गया तीन, दो में से दो गया तो शून्य, इस तो काट देंगे यहाँ पे, तो भागफल हो गया एक सौ पैंतीस और शेष हो गया तीन।
भागफल एक सौ पैंतीस, शेष तीन। भागफल कितना हो गया एक सौ पैंतीस और शेष हो गया तीन। अड़ा, अड़ा में है पाँच सौ तिरपन भागा पाँच, पाँच से पाँच सौ तिरपन को भाग देना है। पाँच गुना एक पाँच लगाएंगे, पाँच में से पाँच घटाएंगे तो शून्य आएगा। फिर पाँच को उतारेंगे ऊपर से, देखिए पाँच गुना एक पाँच, पाँच में से पाँच घटाने पे शून्य आएगा तो इस तरह काट देंगे। अब पाँच को उतारेंगे ऊपर से, ये वाला पाँच, तो फिर पाँच गुना एक पाँच, पाँच में से पाँच घटाएंगे तो शून्य आ जाएगा तो काट देंगे। अब तीन को उतारेंगे ऊपर से, तो तीन पाँच से छोटा है तो नहीं लगेगा, इसीलिए एक शून्य देंगे यहाँ पे। तो भागफल कितना हो गया एक सौ दस, शेष हो गया तीन। भागफल एक सौ दस, शेष तीन। च, च में है पाँच सौ इकसठ भागा चार, पाँच सौ इकसठ को चार से भाग देना है तो चार गुना एक चार, पाँच में से चार घटाएंगे एक आएगा। अब छः को उतार देते हैं तो चार चौक सोलह लगा देंगे, सोलह में से सोलह घटाएंगे तो शून्य आ जाएगा तो इस तरह काट देंगे। अब एक बच गया है तो इसको उतार देंगे, तो एक चार से छोटा है नहीं लगेगा तो एक शून्य देंगे। भागफल हो गया एक सौ चालीस, शेष हो गया एक। भागफल कितना हो गया एक सौ चालीस, शेष एक। छः, नौ सौ पंद्रह भागा सात, सात से नौ सौ पंद्रह को भाग देना है तो एक बार में लगा देंगे, सात गुना एक सात, नौ में से सात घटाएंगे दो आएगा। अब एक को उतार देंगे ऊपर से तो इक्कीस हो गया, सात तिया इक्कीस लगा देंगे, इक्कीस में से इक्कीस घटाएंगे तो शून्य आएगा तो इस तरह काट देंगे। अब पाँच को उतार देते हैं, अब पाँच क्या है सात से छोटा है नहीं लगेगा तो एक शून्य देंगे यहाँ पे, ठीक है। तो एक सौ तीस हो गया भागफल, शेष हो गया पाँच।
भागफल 130 शेष पाँच। भागफल कितना हो गया 130 और शेष हो गया पाँच। ज नौ सौ बेरासी भागा सात, नौ सौ बेरासी को सात से भाग देना है तो इस तरह लिख लेंगे। एक बार में लगाएंगे, सात गुना एक सात, नौ में से सात घटाएंगे तो दो आएगा। अब आठ को उतार देंगे तो सच्चों का अट्ठाईस लगा देंगे, अट्ठाईस में से अट्ठाईस घटाने पे शून्य आ जाएगा। अब दो को ऊपर से उतार देंगे तो दो सात से छोटा है नहीं लगेगा तो एक शून्य देंगे यहाँ पे, तो भागफल हो गया एक सौ चालीस, शेष हो गया दो। भागफल एक सौ चालीस शेष दो।